हेलो फ्रेंज, आज मैं आपको टाइम रेनगेड यह मूवे एक्स्प्लाइन करने वाला हूँ यह टाइम ट्रावल मुर्डर मिस्ट्री मूवी है इसमें दो कारिक्टर हमारे, एक कॉप और एक टीचर यह दोनों अपनी प्रेमिका को बचाने की कोशिश करते है यह दोनों अलग अलग टाइम पेरेन में होते है पर फिर भी अपने ड्रीम्स के थ्रू कम्यूनिकेट कर सकते है तो चलिए इस अमेजिंग मुवी को एक्स्प्लाइन करने स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होते है और अभी 31 दिसेंबर दिखाय जाते है एक स्टीट पर होते है जहां वो आने वाल होते है जब किम उसको स्पॉट करता है तो दूसरी तरफ से भागने लग जाता है किम उसके पास बहुच नहीं सकता किम का जो कोवर करोता है वो एक जगा पर उसे पकड़ लेता है किम जब वहाँ पोचता है तो इन दोनों में हतापाई हो रही होती है जो कल्परिट था इसके पास गन भी होती है किम इसमें जखमी हो जाता है इसे अब होस्पिटर में ले जाया जाता है अब मैं आपको 1982 में क्या हुआ था ये बताता हूँ यहां में बिक और सुहान दिखते हैं बिक और सुहान ये दोनों टीचर हैं आज 31st है और सब celebration हो रहा है तो बिक सुहान को एक ring देता है क्या वो उससे शादी करेगी ये उससे पूछता है ये इसके लिए हाँ कर देती है ये जब सब हो रहा होता है तब सुहान की bag लेकर एक आदमी भाग जाता है बिक भी उसके पीछे पेचे भागता है वो bag लेना चाता है जब वो इससे पकड़ लेता है तो इसके पास चाग होता है जिससे बिक को injure कर देता है 2015 में कीम अब होस्पिटल में है वो अब ठीक हो चुका है वो मैं उठता हुआ दिखता है और हमसे कहता है उसी रात मेरा सब कुछ बदल गया मुझे ड्रीम्स आना शुरू हो गया मेरे सबनों में एक आदमी मुझे दिखने लग गया ये बीक ही उसे दिख रहा होता है अब हमें 83 में बीक और सुवान दिखते है बीक इसका आवाज रेकॉर्ड कर रहा होता है ये जो बाते करती है ये सब रेकॉर्ड कर लेता है जब सुवान उससे पूछती है कि ये तुम क्यों करते हो तो वो कहता है कि हमेशा के लिए इस टाइम को मैं freeze करना चाहता हूँ जब तुम किसे टाइम को record कर लेते हो तो हमेशा तुम्हारे साथ ही रहता है इन दोनों के relationship बहुत ही beautiful थी है अब ये शादी करने वाले होते हैं तो एक घर बाय कर रहे हैं जो घर वो लेने वाले होते हैं उसके वराणे पर बेटते हैं वहाँ का sundown जो होता है ये देखते हैं बिक फिर कहती है जब तुम मरते हो तो तुम्हारे जो next life है ये सब तुम्हें दीखने लग जाती है जब तुम मर जाते हो तो ये सब भूल जाते हो फिर से तुम्हारा जब जम होता है तो तुम्हारी जो better half थी यानि कि तुम्हारी प्रेमी का इसे फिर से तुम ढोडने लग जाते हो तो यह कुछ भी याद नहीं रहता वो कहती है कि अगले जनम में मैं फिर से इसे face के साथ तुमसे मिलने के लिए आउंगी बिक ने उसे कहा होता है कि अगले जनम में मुझे detective बनना है सुवाँ उसे कहती है कि अगर तुम detective बने तो हम दोना नहीं मिल पाएंगे हमें 2015 में कीम दिखाय गया है उसका एक superior आता है यह superior का नाम kang होता है यह superior बहुत ही strict होता है जब एक आतमे ने एक औरत को हस्टेस लिया होता है उसे लेकर भाग रहा होता है तो वहाँ kang और किम पहुच जाते है वो उस औरत पन गन रखता है पर kang उस आतमे को shoot कर देता है shoot करने के बाद उसका कंधा हो जेक करता है किम को यह बहुत ही अज़िब लगता है किम फिर अपना जो friend है इससे बाते करता है यह पूछता है कि ऐसा उसने क्यों किया है किम का friend उससे कहता है कि जो kang है इसकी wife मर गई थी एक serial killer नहीं इसकी wife को मारा था पर यह भी इसके पीछे पढ़ गया था एक दिन इसने उसे पकड़ी लिया था पर इसे पकड़ नहीं पाया उसके कंदे पर इसने गोली शुट की थी क्या वो अभी भी जिन्दा है इसके लिए वो हर आदमी का कंदा चेक करता है हमें फिर इसे बीक दिखाय क्या है वो सुवान के साथ रेस्टोरन में आया होता है वहाँ बीक के स्कूल के बच्चे जुवा खेल रहे होते यह इसे देखते है पर उन्हें लगता है कि यह चेक करने के नहीं आएगा पर बीक भाप भोच जाता है वहाँ एक शरारिती लड़का होता है इसे हो पकड़ लेता है नेक्स दिन इसे पनीश करता हूँ हमें बीक दिखता है यह लड़का उसे पूछता है कि बाकी टीचर्स तो इतने सिंसर नहीं है वो इतना अटेंशन तो नहीं देते वो गहता है कि मैं वैसा नहीं हो तुम्हें एक डायरेक्शन की लाइफ में जरूर थे वो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ बीक इसके बाद जब खिटकी से देखता है तो वा स्नो पढ़ने लग जाता है जो भी सब बीक देख रहा होता है यह सब कुछ कीम को अपने सपने में दिखता है कीम को पेले होने होता कि यह सचमुच में हो रहा है पर उस दिन वो रेडियो सुनता है जो रेडियो जौकी होता है वो कह रहा होता है वो कहता है कि हमारे टीचर ने प्रेडिक किया था कि 2015 में exactly इसी डेट पर स्नो आने वाला है इसका नाम जब वो बताता है कहता है कि फ्यूचर में स्नो कब आने वाला है यहाँ पे जो बच्चा बिठा होता है वो 2015 में रेडियो जौकी बन जाता है इसी वज़े से रेडियो पर कीम को यह सब सुना ही दिया गया था बिक और भी फ्यूचर के बारे में बाती करता है जो स्मार्टफोन होते है इसका डिस्क्रिप्शन उने देता है कोई भी इस पर बिलिव नहीं करता किम भी अपने फ्रेंड को जो सब हो रहा है यह सब कुछ बताता है उसका फ्रेंड भी उस पर बिलिव नहीं करता सुवान इसे पकड लेती है और लोगों को बुला लेती है किम का वॉलेट इसके पास नहीं होता तो इन्हें लगता है कि अबड़क करने वाला कोई क्रिमिनल है यह फिर उसे जब पुलिस स्टेशन में लेकर आते है तब इन्हें पता चलता है कि यह डिडिक्टिव है यह सब कैंग देख रहा होता है अब 2015 की सुवान को पता चल चुका है कि यह डिडिक्टिव है तो यह सब अब डिनर के लिए आ जाते है किम बीलिव नहीं कर पाता कि 2015 की सुवान और उसकी ड्रीम्स की सुवान यह सेम ही है सुवान के स्कूल का नाम लेता है वो कहता है कि क्या तु तो इसे वो अब कन्फरम करती है इसे आब सुवान भी इसमें सब में इंटरस्टेड हो जाती है कूल का चो फुराने एर बुक था इससे वो देखती है इसमें 1983 की सुवान जो टीचर थी यह देखती है इन दोनों का चेहरा से हुEL होता है यह सब वो कीम को दिखाती है कीम जब investigation कर रहा होता है तो उसे बहुत सारी चीज़े नहीं मिल रही होती है कैंग फिर उसके पास आता है उसे कुछ files देता है और कहता है कि इन्हें short करकर देना इस files में 1983 की सुवान के बारे में एक file होती है इसमें सुवान मर चुकी है यह लिखा होता है इसका murder हो चुका था सुवान का murder हो चुका है यह अब बीक को अपने सबने में पता चल जाता है यह इससे बहुत ही जादा disturb हो जाता है 1983 में सुवान जब अपने school में होती है तो आज बहुत ही देर हो जाती है जब वो लैब में जाती है तो वहाँ एक लड़की होती है उसका पेर काजबर पर जाता है उसकी वज़े से वो इंजोर हो जाती है सुवान उसे पास आती है उसे मलम पट्टी वगरा करवाती है इस लड़की से पूछने के बाद वो लड़की कहती है कि हाँ भूक लेने के लिए आई थी मुझे लगा यहाँ कोई है तो मैं चेक करने के लिए आई तो मैं इंजोर हो चुकी हूँ यह फिर से कहती है कि मैंने किसी को यहाँ देखा था अब बीक को पता चल चुका है कि सुवान मर सकती है उसने ड्रींस में देखा है तो कल वो फिर से अपने स्कूल में सुवान से मिलने के लिए आता है वो सुवान से बुछता है कि आज तुम्हारा प्लान क्या है यह कहती है कि मैं तुम्हें अपना प्लान नहीं बता सकती यह कहता है कि ऐसा क्या प्लान है यह बहुत ही ज़ादा इंसिस्ट करता है तो यह उसका प्लान बता देती है यह आज वेडिंग डेस देखने के लिए जा रही होती है यह सब वो सुन रहा था जब स्टूडर्ट ने मैच देखी तो बीक ने जो स्कोर प्रिजिट किया था यही स्कोर आया अब बीक को 100% मालूम हो जाता है कि जो सब ने है यह कोई illusion नहीं है जो सब हुआ था वो सच मुझ में हो रहा है जो केस फाइल क्यांग ने कीम को दी थी इसमें बहुत सारी चीजें उसने देखी थी इसमें वर्कर की स्ट्राइक होने वाली है यह भी बीक को पता चल चुका था जब बाहर आया तो यह हो रहा था अब यह 100% शोर हो जाता है बीक ने फाइल में देखा था यह जुवारी था उसने सुवान को मार डाला था उस जुवारी को फिर बीक धुडने लग जाता है एक जगा पर आता है उसका नाम लेता है यह जुवारी फिर वहाँ से भाग जाता है बीक उसका पीछा करता है पर इसे धुडन नहीं पाता ये जुवारी भागते भागते सुवान से टकरा जाता है सुवान के पास बहुत सारे पैसे होते है ये वो देख लेता है सुवान एक जगा ट्वालेट में जब आती है उसका पीछा करते करते है ये वहाँ पहुच जाता है इसके बाद यह जुवारी जब बाहर निकलता है तो बीग से यह टकराता है इसके हाथ खुन से रंगे होते है और सुवान की पर्स इसके पास होती है बीग डर जाता है एक सुवान को देखने के लिए जाता है तो सुवान मरी पड़ी होती है जो जुवारी था उसे नेक्स दिन पुलिस पकड लेते हैं बेग भीवा होता है बेग ये सब जब देख रहाता है तो ये उसके स्टूड़न के ही फादर होते हैं जिस स्टूड़न को उसने पकड़ा था जुवा खिलते हुए उसका ही ये फादर थे ये स्टूड़न फिर भीग के पास आता है वो कहता है कि मेरे फादर ऐसा नहीं कर सकते उन्हें फ्रेम किया जा रहा है जो एक्च्वल मर्डर है इससे मैं ढून लूँगा अब मैं फिर से 2015 दिखाय जाता है ये स्कूल के वाइस प्रेसिडंट से बात करी होती है करते है कि उस फायर में कौन से बच्चे मरे थे तो उन्हें पता चलता है कि 1983 की सुवान जो थी उसके ही सब क्लास्क्रूम के बच्चे इसमें मर चुके थे ये इन्हें बहुत ही सस्पेशियस लगता है ये जब बात करे होते हैं तो हमें दिखता है कि क्यांग इन दोनों पर नज़र रख रहा है हमें पता है कि बिग हमेशा audio recording करता है तो इसके जो सब recordings होती है ये अब क्यांग के पास है क्यांग जो है ये बिग के related है जो सब किम को मालूम हो रहा है ये सब चीजे अब बीक को दिख रही है बीक फिर इस मरंडर के इन्वेस्टिकेशन में लग जाता है किम फाइल्स में देखता है कि जो गैमलर था वो रियल किलर नहीं था क्योंकि वो मरने के बाद भी एक मर्डर हुआ था अब बीक को पता चल चुका है तो इस इन्वेस्टिकेशन में लग जाता है कि रियल मर्डर कोन है जब बीक इस गैमलर से मिलने जाता है तो गैमलर कहता है कि वहाँ और एक आदमी था उसने मास्क पहना था यह उसे कहता है जब बीक इस क्राइम सीन पर जाता है तो वहाँ उसे मास्क मिल जाता है जो सब investigation बीक करता है इस सब की उसने recording की थी यह recording कैंग के पास है जो fire होने वाली थी जिसमें सब बच्चे बनने वाली थे इसके बारे में अब बीक को मालूम है बीक को पता है कि जो real killer है वो वहाँ आया होगा वो सब prepare करता है उसे पकरना चाता है जो वहाँ पोच्चता है तब already आग लग चुकी होती है वो उस killer को पकर सकता है वो सामने ही होता है पर इस room में जो बच्चे होते हैं वो घायल पड़े होते हैं इनको बचाना उसे ज़्यादा important लगता है तो उस killer को जाने देता है यह आग तो लग चुकी थी पर इस आग के बारे में उसे जल्दी पदा चल गया था तो यह जो room है यह जलने से बच जाता है जो future है यह अब change हो गया है यह किम को दिखता है जिस बिल्ली में आग लग गी थी अब आग नहीं लगी है बिग जहाँ आग लगी थी वहाँ फिर से गया था सुआन को उसने जो ring दी थी यह उसके पास थी यह ring उसने वहाँ के एक clock में रख दी थी किम फिर 2015 में उस जगा पर जाता है जब वो clock में देखता है तो वहाँ actual में वो ring पड़ी हुई होती है किम सुआन को call करता है और जो fire थी वो कभी लगी ही नहीं थी यह good news वो सुआन को देता है यह दोनों आज मिलने वाले होते है तो किम उसके लिए dinner cook करता है उसका wait करते रह जाता है और सुबह हो जाती है सुबह उसे news वर पता जलता है कि सुआन का accident हो चुका है उसको जो गाड़ी थी वो खाई में मिल गई थी जब पूली स्टेशन में आता है तो सुआन के गाड़ी का जो camera होता है इससे कुछ videotape मिलती है इस videotape में होता है जो mask वाला आदमी है इसने इसकी गाड़ी रोग दी थी इसने सुआन को पकड़ लिया था और उसने उसे मार डाला है यह हमें इस videotape में दिखता है यह देखकर किम रोने लग जाता है फिर से 1983 दिखाया गया है और बिग स्कूल में होता है उसके पास एक लड़की आती है यह वही लड़की है जिसका पेहर काचपर पड़ा था और यह इंजोर हो गई थी सुआन ने उसकी मलम पट्टी की थी तो सुआन का हैंकलचिप इसके पास होता है यह वो बिग को दे दी थी है बिग को मालूम होता है कि इसका वह मर्डर होने वाला है यह फिर डिजड करता है कि इस पर वो नज़र रखेगा जिस एक्जाक टाइम पर होने वाला होता है तो वह वो पहले ही पहुआ जाता है लैब में चुपा होता है यह लड़की वहाँ आती है किलर फिर मास्क पहन कर वहाँ पहुआ पहुआ जाता है वहाँ फिर वह एक gas crate करता है जिससे लड़की unconscious हो जाती है बिक भी unconscious हो सकता है इसलिए वह वहाँ से बाहर निकलता है और खेकी टोरता है जो killer था यह सब देखता है और वहाँ से भाग जाता है बिक का student जो गैमलर का बच्चे है इसे सब बच्चे तकलिफ देते इसके father murderer है इसलिए इसे bully कर रहे होते बिक इसे बचा लेता है वो कहता है कि इसके father murderer नहीं थे यह बच्चा surprise होता है कि बिक ऐसा क्यों बोल रहा है इसे क्या मालूम पड़ा है इसके बाद नेक सीम में बिक को अरेस करने के लिए पुलिस आते है बिक से पुलिस कहते है कि जो मास था जो हर crime scene पर हमें मिला था वो तुमारे death पर हमें मिला है इसे suspect कर रहे होते हैं कि यही killer है बिक फिर वहाँ से खिड़ी तोड़ता है और भाग जाता है यह जब भाग रहाता है तो जो उसका student है है इसे help करने के लिए motorcycle लेकर आता है यह दोनों फिर वहाँ से भाग जाते है अब हमें फिर से पिक दिखता है वो अपने student से बात कर रहाता है वो कहता है तुमारे father killer नहीं है जो सब बाते है उसे explain नहीं कर सकता पर उसने audio record करकर यह सब बात एक कही है यह सब recording वो इस student को दे देता है इसका मतलब कीम का 2015 में जो boss है जिसका नाम क्यांग है यही यह student है बीक अपने student को कहता है कि और एक लेड़ी है जिसे तुम बजा सकते हो उसकी location सब को जो उसे दे देता है अब नेक्सिन में हमें किम दिखाया जाता है और उसका friend उसे कुछ दिखा रहाता है वो उसे कहता है कि किलर की गाड़ी हमें दिखी थी उस गाड़ी में tracking device है और इससे हमें पता चला है कि यह गाड़ी अभी भी वही है किम फिर किलर को ढुणने के लिए निकट पड़ता है हमें दिखता है कि जो 2015 की सुवान है यह भी भी जिन्दा है और एक underground bunker में वो बेठी हुई है वहाँ पे जो किलर है वो भी मौजूद है सुवान को जो पहुशाता है तो एक चेर लेती है और किर्णा पर के सर में डाल देती है किर्णा पर को बन करकर वहाँ से भागने लग जाती है यह जो डोर होता है किर्णा पर खिक करके उसे open कर देता है यह भी इसके पीचे पीचे भागता है किर्णा पर के एक phone से सुवान कॉल लगाती है ये call वो कीम को लगाती है कीम कहता है कि मैं भी वही आ रहा हूँ मैं honking कर रहा हूँ मैं तुम्हें ढोण सकता हूँ सुवान जब रस्ते पर आती है तो कीम फिर उसे spot करते है उसके पास वो आने वाला होता है पर ये रस्ते पर होती है तो एक गाड़ी इसे कुचल देती है इस accident से अभी हो मर जाती है इसके बाद फिर सुवान ने जिस mobile से कीम को call किया था इस mobile किसे investigation करना कीम start कर देता है ये जो number होता है ये evidence से होता है कीम को फिर kang पर शक जाता है जो evidence होते है इसको kang ही access कर सकता है कैंग की killer है ऐसा उसे लगता है वो फिर kang के घर पहुच जाता है कीम उसके घर पर जाकर जब देखता है तब killer को ढूणने के लिए बहुत सारा study उसने किया होता है कैंग की जब फैमिली फोटो देखता है तो उसकी wife जो थी ये BK स्कूल में थी कीम फिर घर से बाहर निकलता है तो कैंग वहा जाता है कीम कैंग से कहता है कि ये जो murder हुआ था ये बहुत अलग तरीके से हुआ था ये जो murder है ये real murderer ने नहीं किया है 2015 के सुवान को जिसने अगवा किया था ये कैंग था ये कैंग से पूछता है कि उसने क्यों किया था कैंग फिर कहता है कि बीक हमें बताता था कि वो future देख सकता है वो dreams देख रहा है जब मैंने हमारे period में तुमें देखा तो तुम भी सपना देख रहे थे यानि कि तुम दोनों एक दूसरे से communicate कर सकते थे बीक ने give up कर दिया था किलर जो था उसे ढूणने में बीक ने give up कर दिया था ये सब investigation उसने मुझे सोब दी थी अगर मैं तुमारे जरीय फिर से उसे दिखा पाता कि किलर जो है ये अभी भी जिन्दा है तो वो कभी भी इस investigation को drop ने करता तुम भी हमेशा killer को ढूणते रहते कैंग का इसके बीचे अलग motivation होता है इसकी जो वाइफ थी इसको भी किलर ने मारा था कैंग इस murder की जब investigation कर रहा था तो उसे murder weapon मिल चुका था इसे murder weapon मिल चुका है तो किलर ने इसे blackmail करना start कर दिया इसकी wife वो अगवा कर लिया और यह murder weapon उसे लानी के लिए बोला जब कैंग यह weapon उसे देने के लिए गया तो इसकी wife को उसने मार डाला कैंग ने killer पर गोली चलाए पर उसके कंदे पर लगी वो मरा है या नहीं यह कैंग को नहीं पता कैंग killer से obsessed हो चुका था तो उसे जो investigation है यह continue चलनी चाहिए ऐसा लग रहा था कैंग को अगर लगा कि killer अभी भी जिन्दा है तो investigation चलती रहेगी जो killer है वो पकड़ा जाएगा यह सब होना चाहिए इसलिए सुवान को कैंग ने अबड़क कर लिया था कैंग कहता है कि सुवान को मैं मारने नहीं वाला था मुझे सिर्फ तुमें दिखाना था कि वो मर चुकी है रोड पे जो accident हुआ यह बहुत गलत चीज हो गए कैंग फिर कीम के पास आता है और अपने teacher बीक को एक message देता है उस date पर बीक को अपने school नहीं जाना है क्योंकि वहाँ killer है अगर बीक school पर जाएगा तो killer उसे मार देगा यह message उसे दे कर जाता है कैंग बीक को यह भी कहता है कि मुझे तब मार डालना अगर तुम मुझे तब मार डालोगे तब मैं इस case से अपसेस नहीं हो जाओंगा मैंने जो murder किया है यह मुझे से नहीं होगा अब हमें देखता है कि बीक को यह सब message मिल चुका है इस रात बहुत ही बारिश हो रही होती है यह कैंग का message सुनता तो है पर इसे ignore कर देता है वो अभी भी school में जाने वाला है बीक जो है यह यंग कैंग के साथ यानि कि उसके student के साथ एक जगा पर छुपा हुआ था वो रात में वहाँ से निकल जाता है वो school में आ जाता है किया school में आने के बाद हमें पता चलता है जो killer है यह उनका ही biology teacher है इस बार बीक ने भी अपने साथ मास्क लाया होता है biology teacher और बीक यह दोनों अब एक दुसरे को मारने लग जाते है बीक उसका गला दवार होता है और फिर उसे भुचता है कि यह सब तुमने क्यों किया था यह biology teacher कहता है मुझे drugs की आदत थी chemistry lab से मुझे यह सब मिल जाता था suwan chemistry की teacher थी तो इसने यह सब देख लिया था suwan ने देख लिया आये तो उसका job भी जा सकता था इसलिए suwan को उसने मार डाला था एक student थी जिसने भी यह सब देख लिया था इसको भी मानने की कोशिस ने की है यह biology teacher फिर एक चाको लेता है और इससे big को मारने वाला होता है तब ही वहाँ young kang आ जाता है kang फिर biology teacher को खिटके से बाहर फेक देता है biology teacher जिस लटकी को मारने वाला था kang वो सही है या नहीं यह देखने की ले जाता है वो कुछ भी hurt नहीं होई होती big वहाँ से बाहर निकल रहा होता है तो biology teacher फेसे उपर आ जाता है वो एक चाको लेता है और big को मार देता है big और biology teacher अब दोनों एक दुसरे से बहुत ही जगड़ते है यह एक दुसरे को मारते मारते terrace पर आ जाते है यहाँ बहुत जादा बारिश हो रही है big के पास एक handcuff होता है इस handcuff से इस biology teacher को पकड़ लेता है उसे घसीटा घसीटा एक pole के पास लेकर जाता है यह जो pole होता है यह lightning को capture करता है इसे मालूम होता है कि आज बिजली इस पर गिरने वाली है यह killer को वहाँ से बान देता है और यह बिजली उस पर गिर जाती है यह killer slash biology teacher यही मर जाता है kang big को देखने के लिए आता है पर इसी terrace पर big भी मर जाता है जिस लड़की को kang ने अब बचाया था यही उसकी wife बन जाती है अब में next scene में फिर से 2015 दिखाया जाता है किम जब next day अपने job पर जाता है तो उसे कोई भी पहचान दने उसका जो friend था वो senior बन चुका है किम जब TV पर देखता है तो big का एक student बहुत ही बड़ा entrepreneur बन चुका है big ने उसे cell phone के बारे में कहा था तो उसके student ने इसमें invest किया था तो अब वो बहुत ही बड़ा अमेर बन चुका है किम को यहाँ पता चलता है को डिटिक्टू ही नहीं वो फिर स्कूल पहुचता है स्कूल में पहुच जाने के बाद swan उसे दिखती है swan और इसकी relationship है यह उसे पता चलता है यह दोनों इसी स्कूल में बढ़ाते है किम जो है यह music teacher है और swan जैसे पहले थी उसी तरह से chemistry teacher है किम फिर इसे हक करता है जब इस स्कूल में पहुचता है उसे फिर kang दिखता है kang भी इसी स्कूल में teacher है जिस तरह से अच्छी शिक्षा बीक अपने student को देता था उसी तरह से क्यांग भी अपने बच्चों को बहुत ही सही तरीके से पढ़ाता है अब जैसे हमने movie के first में देखा था कि बीक और swan दोनों अपना घर देखने के लिए गए थे इसी तरह से क्यम और swan भी उसी घर को देखने के लिए जाते यह दोनों फिर से वरांडे पर बैठते है तो swan फिर से वही बात करती है वह कहिती कि जब हम मर जाते है तो नेक जनम में हम क्या है यह हमें दिखता है यही जो सब है यह इन दोनों के साथ हो रहा था यानि कि बीख ही है बनने के बाद वो कीम बन चुका है swan भी फिर से बौन होई थी और उसे चेहरे के साथ वो वापस आ चुकी है 1983 में पिक और swan एक दुसरे से मिल नहीं पाये थे पर इस बार कीम और swan तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिगा बहुत सारी ऐसी मुवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिविशन आइकन दबाना भी मुद भूलिए यानि कि आपको सब मुवीज मिलती रहे हम फिर से मुलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और अब अपने आपका खैल रखिये